अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए ऑनलाइन बहुत सारा मटेरियल ऑलरेडी अवेलेबल है, लेकिन ये मटेरियल दो तरीके के होते हैं। एक वो जो आपको आपके गोल तक लेकर जाता है और दूसरा वो जो आपको वहीं पर गोल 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 घुमाता रहता है। तो डिपेंड आप पर करता है कि आपको कौन सा मटेरियल चूज करना है। MM Academy App- ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट के जो वीडियोस है वो देखने को मिलेंगे, जहां पर मेरे द्वारा बहुत सारे कोर्सेस आपके लिए लाए जा रहे हैं, जैसे कि मॉडर्न हिस्ट्री का कोर्स ऑलरेडी कंप्लीटली अवेलेबल है, उसी के साथ साथ पॉलिटी का कोर्स चल रहा है, एथिक्स का कोर्स चल रहा है, करंट अफेयर का कोर्स चल रहा है, और आने वाले दिनों में और भी सारे कोर्सेज जो है जैसे कि ज्योग्राफी, इकोनॉमी, एनवायरमेंट, बहुत सारे कोर्सेज आपके लिए आने वाले हैं और ये कोर्सेज हाईएस्ट क्वालिटी के रहेंगे जो आपको आपकी प्रिपरेशन में काफी ज्यादा हेल्प करेंगे। तो आप MM Academy App को डाउनलोड कीजिए और जो डेमो लेक्चर्स है उन्हें एक बार देखिए। उसी के साथ साथ आपको प्रिपरेशन में हेल्प करने के लिए जो पीडीएफ है वो भी अवेलेबल रहेगी, जहां से आप रिवाइज कर सकते हो, क्योंकि रिवीजन ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। और MM Academy App ये पहला प्लेटफॉर्म है जहां पर स्टूडेंट्स के साथ इंडिविजुअली मैं लाइव इंटरेक्ट करता हूं, जहां पर उनके जितने भी डाउट्स होंगे, भले वो एकेडमिक हो या पर्सनल हो, वो सब मैं सॉल्व करता हूं। तो जल्द से जल्द डाउनलोड कीजिए MM Academy App और वीडियोस को एंजॉय कीजिए।
Hello everyone, welcome to Kaun Banega IAS series. इस वीडियो में जो है हम 18 नवंबर, नवंबर के जो current Affairs हैं वो हम देखने वाले हैं। इसमें जो है पीआईबी न्यूज़, पीआईबी जो है press information bureau, newspaper, static और जो एआईआर जो ऑल इंडिया रेडियो के जो current Affairs हैं तो वो हम यहाँ पे जो है देखने वाले हैं। So now let's start the video without any further delay. सबसे पहला क्वेश्चन ये है, consider the following statement. Under article 32, first statement ये बोलता है, under article 32 the Supreme Court has a power to issue writs for the enforcement of any of the fundamental and legal, legal rights of citizens only. Second statement ये बोलता है, the high court can not issue writs to any authority outside its territorial jurisdiction. तो देखिए एक पॉइंट तो आपको समझ में आ रहा होगा कि आर्टिकल 32 सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड तो है ही नहीं, तो ये ऑप्शन तो गलत हो जाता है, ठीक है। सेकंड ये बोलता है the high court can not issue writs to any authority outside its territorial jurisdiction. तो अगर आप देखोगे तो सेकंड ऑप्शन भी जो है यहाँ पे गलत हो जाता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, हाई कोर्ट भी जो है रिट इशू कर सकता है, ठीक है, तो ये तो जरूर है। तो इसका आंसर जो है ना ही वन होगा ना ही टू होगा। अब डिटेल देखते हैं क्या है। तो यहाँ पे क्या हुआ है कि यहाँ पे जो है एक हियरिंग हुई है, ठीक है, उसमें चीफ जस्टिस ने यह कहा है कि court is trying to discourage the petition filed under article 32। अब यहाँ पे अंडर आर्टिकल टू, अगर आर्टिकल 32 की हम बात करें तो 32 है क्या आर्टिकल? तो आर्टिकल 32 जो है वो ये बोलता है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। और मैं आपको बता दूं कि इसी को जो है सोल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है, मतलब संविधान की आत्मा जो है कहा जाता है इसे। ये क्वेश्चन जो है केबीसी में भी जो है पूछा गया है कि किस आर्टिकल को जो है आ, मतलब सोल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो कहा गया है अंबेडकर ने। तो इसी को जो कहा जाता है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। तो ये जो है एक, अ, Fundamental rights है, ठीक है ना, जो ये स्टेट करता है कि हर इस, मतलब हर इंडिविजुअल जो है उनके जो है वो सुप्रीम कोर्ट को जो है अप्रोच कर सकते हैं और ये जो है उनका एक राइट है। फंडामेंटल राइट्स को लेके जो है एनफोर्स, मतलब Fundamental rights को लेके जो भी इशू है तो वो डायरेक्ट जो है सुप्रीम कोर्ट जो है जा सकते हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशनल में जो है रिकॉग्नाइज्ड किए गए हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट के पास पावर होता है कि वो जो डायरेक्शन जो है दे सकता है, ठीक है, रिट इशू कर सकता है, ठीक है। तो कोई भी Fundamental rights के मतलब एनफोर्स करने के लिए कोई भी फंडामेंटल राइट अगर वायलेट हो रहा है तो उसके लिए जो है सुप्रीम कोर्ट क्या कर सकता है, रिट इशू जो है कर सकता है। तो यहाँ पे जो है ये आपको जो है ध्यान रखना है। और अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे जो है आपको सुप्रीम कोर्ट का एक जो है केस आपको पता ही होगा, ठीक है, चंद्र कुमार केस जो है ये 1997 में जो है यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने जो है एक रिट जूरिडिक्शन जो है लाया गया था कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जो है वो जो है, एक जो सुप्रीम कोर्ट जो है वो एक बेसिकली सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जो है एक इंपॉर्टेंट पार्ट है कॉन्स्टिट्यूशन के, और Basic Structure को जो है तो यहाँ पे जो है कोई हार्म ना पहुंचे, तो इसका भी जो है ध्यान रखा जाता है और इसका ध्यान जो है सुप्रीम कोर्ट जो है रखते हैं। सुप्रीम कोर्ट जो है गार्डियन होता है किसका, कॉन्स्टिट्यूशन का, तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आर्टिकल 226 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का वो ये बोलता है कि कॉन्स्टिट्यूशन जो आर्टिकल 226 है कॉन्स्टिट्यूशन का, तो वो जो है एम्पावर करता है कि हाई कोर्ट जो है वो रिट इशू जो है कर सकता है, ठीक है। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। वो Fundamental rights के लिए सिटीजन्स के जो Fundamental rights हैं उनके लिए जो है और किसी और पर्पस के लिए जो है वो रिट इशू जो है कर सकता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड ये बोलता है consider the following statement about Ethiopia. Ethiopia आपको पता है, इथोपिया की कैपिटल है एडिस अबाबा, ठीक है, एडिस अबाबा कैपिटल है किसकी, इथोपिया की। और यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं आबे मोहम्मद अली, ठीक है, तो इनको नोबेल पीस प्राइज भी मिला था 2019 में, तो ये भी जो है आपको ध्यान रखना है। वेल, देखिए स्टेटमेंट वन ये बोलता है Ethiopia is a land locked country sharing borders with Sudan, South Sudan, Kenya and Somalia. Second point ये बोलता है the country has recently declared war with its enemy state Eritrea. तो अगर आप देखोगे तो वॉर तो हुआ है दोनों के बीच में, तो ये स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। अब डिटेल देखते हैं क्या है, तो इसका जो है आंसर हो जाएगा क्या बी, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि इसका वॉर तो एरिट्रिया से हुआ है, ठीक है, लेकिन ये लैंड लॉक्ड कंट्री तो है, लेकिन Sudan, South Sudan, Kenya, Somalia इन सबसे बॉर्डर शेयर करती है तो नहीं। इसमें देखते हैं हम कि ये कौन कौन से जो है मतलब किस किस देश से जो है ये बॉर्डर शेयर करती है।
तो आप देखोगे इथोपिया के जो प्राइम मिनिस्टर हैं आबे मोहम्मद अली, ठीक है, वो कंटिन्यू जो है वहाँ पे मिलिट्री ऑपरेशन जो है चल रहे हैं, ठीक है, जो, अ, टिग्रे जो रीजन है वहाँ पे। और यहाँ पे जो है आप देखोगे तो यहाँ पे जो है मिलिट्री ऑपरेशन भी जो है चलाया जा रहा है, ठीक है। और जो आबे मोहम्मद जो अली हैं, ठीक है, उन्होंने जो है वॉर डिक्लेयर कर दिया है इस रीजन में। तो यहाँ पे जो है काफ़ी जो है प्रॉब्लम जो है वो फेस करने पड़ रही है दोनों देशों को। तो इथोपिया के जो प्राइम मिनिस्टर है 2018 में जो है इलेक्ट हुए थे और फिर उसके बाद जो है यहाँ पे जो है, अ, बेसिकली कुछ प्रॉब्लम जो है हो गई थी और इन्होंने जो है वहाँ पे जो है प्रॉब्लम को सॉल्व भी कर लिया था। तो उसके बाद जो है इनको जो है नोबेल पीस प्राइज दिया गया था 2019 में। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि एरिट्रिया और ये जो देश है इथोपिया, तो इनकी जो है लड़ाई जो है चलती रहती है। अब अगर आप देखोगे तो भारत का रिलेशन किस तरीके से है, तो भारत का जो रिलेशन है इंडिया और इथोपिया के रिलेशन अगर आप देखोगे तो काफ़ी हद तक जो है तो काफ़ी जो है इंडिया और अफ्रीका के जो है, आ, काफ़ी अच्छे जो है रिलेशन आपको देखने को मिलेंगे। और इथोपिया के जो रिलेशन है भारत के, भारत और इथोपिया के जो रिलेशन है वो काफ़ी अच्छे हैं। और यहाँ पे जो है भारत ने लाइन ऑफ क्रेडिट भी दी हुई है यूएसडी वन बिलियन डॉलर की, ठीक है। इथोपिया की जो है ये सैंक्शन किया था बेसिकली इलेक्ट्रिफिकेशन के लिए, शुगर इंडस्ट्री के लिए और रेलवे के लिए। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे जो है टेली एजुकेशन और टेली मेडिसिन सर्विस जो है ये पैन अफ्रीकन जो ई नेटवर्क प्रोजेक्ट है, तो यहाँ पे जो है ये लॉन्च किया गया था एडिस अबाबा में, एडिस अबाबा में 2007 को। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 58.7% जो है इंडियन इन्वेस्टमेंट जो है मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है और एग्रीकल्चर जो सेक्टर है वो 15.6% है। और भारत का जो मिशन था इंटरनेशनल डे ऑफ योगा जो रहता है हमारा, तो उसमें जो है बेसिकली एडिस अबाबा जो है एक हमारा जो है उन्होंने जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है रोल प्ले किया था, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एडिस अबाबा जो है, ठीक है, तो यहाँ पे मिशन भी एक हेल्ड किया गया था Gandhi at the rate one fifty. तो इस सेलिब्रेशन में भी जो है एडिस अबाबा जो है उन्होंने भी जो है भारत का जो है बेसिकली साथ दिया है। और उस जो हमारा समारोह रहा है तो 150 जो बर्थ सेलिब्रेशन था, ठीक है, 2020 में जो अक्टूबर में जो बेसिकली था, तो उसमें भी जो है एडिस अबाबा ने भी जो है उसमें जो है हमारे पार्ट लिया था। Question number third, question third ये बोलता है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। अब कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं तो उनको जो है हमको कंसीडर करना है। फर्स्ट ये बोलता है inflation signifies decrease in the purchasing power of the currency. Second ये बोलता है inflation of any form is not good for the economy. नहीं, देखिए ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल ही गलत हो जाता है। किसी भी फॉर्म का इन्फ्लेशन क्या भारत किसी भी इकोनॉमी के लिए अच्छा नहीं है? तो नहीं, इन्फ्लेशन होना भी चाहिए, ऐसा नहीं कि इन्फ्लेशन नहीं होना चाहिए। महंगाई अगर खत्म हो जाएगी ना तो बहुत प्रॉब्लम आ जाएगी, सबके पास पैसा आ जाएगा, ठीक है। तो ये भी जो है एक प्रॉब्लम वाली चीज़ है, इन्फ्लेशन होना चाहिए, ठीक है।
अब डिटेल देखते हैं क्या है, तो मैं आपको बता दूं सेकंड ऑप्शन तो है नहीं इसका, सेकंड ऑप्शन तो है ये बिल्कुल गलत है। अब सही आंसर अगर आप देखोगे तो इसका ओनली वन होगा, क्योंकि जैसे जैसे आपका इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो परचेजिंग पावर जो है वो कम हो जाएगी करेंसी की, बिल्कुल हो जाएगी, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो, वो है ओनली वन। अब डिटेल अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो है जो होल, होलसेल प्राइस इन्फ्लेशन जो डेटा है मंथ अक्टूबर का, उसको जो है रिलीज किया गया है। तो होलसेल प्राइस अगर आप देखोगे इन्फ्लेशन का, तो ये होल, होलसेल जो प्राइस इंडेक्स है तो उसमें जो है ये मेजर किया जाता है। अब ये होलसेल इन्फ्लेशन क्या होता है, तो होलसेल प्राइस इन्फ्लेशन जो होता है वो कब इंक्रीज होता है, तो एट्थ मंथ जो है, ठीक है, अभी का जो एट्थ मंथ हुआ तो उसमें जो है इन्फ्लेशन जो है वो एकदम से जो है होलसेल जो प्राइस इन्फ्लेशन है वो इंक्रीज हो गया। ये करीब 1.48% हुआ अक्टूबर में 2020 में। अगर आप इसको 2019 से कंपेयर करोगे तो उस समय ये 0% था, और सितंबर 2020 से कंपेयर करोगे तो उस समय तो 1.32% था। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। और बेसिकली अगर आप इन्फ्लेशन देखोगे तो इन्फ्लेशन जो है जो प्राइस में राइज होता है, ठीक है ना, जो गुड्स एंड सर्विस जो होती है हमारी डेली और कॉमन यूज की, तो उन पे जो प्राइस उनका राइज हो जाता है तो उसे हम कहते हैं कि ये जो है इन्फ्लेशन है। जैसे अगर आप देखोगे फूड के दाम बढ़ना, क्लोथिंग के दाम बढ़ना, हाउसिंग के दाम बढ़ना, रिक्रिएशन होना, ट्रांसपोर्ट के दाम बढ़ना, कंज्यूमर स्टेपल्स होना, तो ये जो है एक इन्फ्लेशन है, ठीक है। इन्फ्लेशन जो है एवरेज प्राइस जो, अ, बेसिकली, अ, टाइम टू टाइम जो है चेंज होता रहता है, ठीक है, सर्विस और कमोडिटीज में, तो उसको जो है हम एवरेज प्राइस जो है मेजर करते हैं और फिर जो है हम बोलते हैं कि इन्फ्लेशन जो है वो हो रहा है, महँगाई जो है वो बढ़ रही है, ठीक है। अगर आप इन्फ्लेशन देखोगे तो भारत में जो है ये, अ, टू मेन इंडिसेस में आपको जो है देखने को मिलेगा। जैसे आपको एक होल, होलसेल प्राइस जो है आपको देखने को मिलेगा, होलसेल प्राइस इंडेक्स जो है आपको देखने को मिलेगा। बेसिकली टू मेन इंडेक्स जो है आपको देखने को मिलेंगे, एक होलसेल प्राइस इंडेक्स होता है और एक सीपीआई होता है जिसे हम कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो है कहते हैं। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। और होलसेल प्राइस इंडेक्स जो है इसको मेजर किया जाता है जब प्राइजेस जो है चेंज होती है, जब हम गुड्स और गुड्स को जो है सोल्ड करते हैं, ठीक है, और बल्क में जो है ट्रेड करते हैं और होलसेल बिजनेस और अदर बिजनेस जो करते हैं, तो बेसिकली होलसेल में जो है प्राइस इंडेक्स जो है उसको मेजर जो है किया जाता है। और ये जो रिपोर्ट है, ये जो इंडेक्स है, ये कौन पब्लिश करता है, तो ऑफिस ऑफ इकोनॉमिक एडवाइजर, मतलब ministry of commerce and industry जो है इसको, अ, जो है बेसिकली, अ, जो है, अ, पब्लिश करती है। और कॉमर्स और इंडस्ट्री की अगर हम मिनिस्टर की बात करूं तो वो है कौन है, पीयूष गोयल, ठीक है। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। नंबर फोर, क्वेश्चन नंबर फोर ये बोलता है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं उनको जो है हमें कंसीडर करना है। ऑप्शन वन ये बोलता है vulture action plan 2025 aims to ensure minimum use of diclofenac.
यहीं पे सेकंड पॉइंट ये बोलता है all the species of vulture in India are critically endangered. तो अब इसका आंसर क्या हो सकता है? देखिए यहाँ पे गिद्ध के बारे में जो है बात करी जा रही है, ठीक है। अगर आप देखोगे तो गिद्ध एक्शन जो प्लान है, ठीक है, गिद्ध एक्शन जो प्लान है मतलब वल्चर एक्शन प्लान है 2020 से 25 तक जो है इसको लाया गया है, ठीक है। ये मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने जो है इसको लॉन्च किया हुआ है और ये जो है वल्चर के कंजर्वेशन के लिए है। तो सही आंसर जो है ये तो बिल्कुल सही हो जाता है, ठीक है। लेकिन अगर आप सेकंड देखोगे क्या ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, तो नहीं, ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड नहीं है, इसलिए जो है आंसर हो जाएगा ओनली वन। अब इसकी डिटेल देखते हैं। तो डिटेल इसकी क्या है कि ministry of environment forest climate change जो है हमारी, वो मिनिस्ट्री ने जो है एक वल्चर कंजर्वेशन प्रोग्राम जो है, एक्शन प्लान जो है उसको जो है लॉन्च किया हुआ है, जो 2020 से 2025 तक जो है आपको देखने को मिलेगा। हमारे मिनिस्टर, एनवायरमेंट मिनिस्टर कौन है, तो ये है हमारे डॉक्टर हर्षवर्धन। डॉक्टर हर्षवर्धन जो है ये हमारे एनवायरमेंट मिनिस्टर हैं और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है चांदनी चौक है। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। अगर हम बैकग्राउंड की बात करें तो वल्चर जो है ये धीरे-धीरे जो है डिक्लाइन हो रही है, ठीक है ना। तो कुछ स्पीसीज जो है वो 90% जो है उनमें डिक्लाइन, डिक्लाइन जो है देखने को मिला है भारत में। और यहाँ पे अगर आप देखोगे नाइनटीन नाइंटीज़ में तो सबसे ज़्यादा जो है डिक्लाइन वो 1990 में जो आया था, पूरे वर्ल्ड में जो है बर्ड की पॉपुलेशन जो है कम हो गई थी। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। ये आपको एक स्टेटमेंट जो है यहाँ पे दे सकते हैं कि कब जो है क्या 1919 में एक मोस्ट डिजास्टरिक डिक्लाइन जो है देखने को मिला था बर्ड पॉपुलेशन में, तो क्या ये सही है या नहीं, ठीक है। तो वल्चर के रिगार्डिंग जो है आपको यहाँ पे पूछा जा सकता है। अगर आप 1990 से 2007 तक देखोगे तो यहाँ पे जो है तीन प्रेजेंटली जो है क्रिटिकल एंडेंजर्ड स्पीसीज जो है आपको देखने को मिलेंगी। एक ओरिएंटल व्हाइट बैक जो है, ठीक है ना, लॉन्ग बिल्ड है और स्लेंडर बिल्ड है वल्चर्स। तो यहाँ पे जो है काफी जो है मैसिवली 99% का जो है डिक्रीज जो है वो देखने को यहाँ पे मिला हुआ है। और अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे उनको कंजर्वेशन के लिए जो है काफी जो है प्रोग्राम जो है चलाए जा रहे हैं। जो कंजर्वेशन जो प्रोग्राम है, वल्चर एक्शन जो प्लान है, ये 2020 से 2025 तक जो है इसको चलाया जा रहा है। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे जो है फोर जो है रेस्क्यू सेंटर भी जो है बनाए जा रहे हैं डिफरेंट जो, जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है वहाँ पे। सबसे पहला एक पिंजौर में बन रहा है नॉर्थ में, भोपाल में बन रहा है वल्चर जो वे, वे, अ, सेंट्रल इंडिया में, ठीक है, और गुवाहाटी में बन रहा है नॉर्थ ईस्ट में, नॉर्थ ईस्ट में गुवाहाटी में बन रहा है, और साउथ इंडिया में बन रहा है कहाँ पे, हैदराबाद में। तो क्वेश्चन इसमें भी बन सकता है, तो पिंजौर ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, पिंजौर में बन रहा है, हैदराबाद में बन रहा है, गुवाहाटी में बन रहा है और भोपाल में बन रहा है। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। Question number fifth, question fifth ये बोलता है with the reference to vital statistics of India based on civil registration system report 2018, consider the following statement. पहला ऑप्शन ये बोलता है, जो स्टेटमेंट है, Haryana recorded the world sex ratio, the worst sex ratio at birth. Second option ये बोलता है the report was published by census commissioner of India. तो सेंसर कमिश्नर ऑफ इंडिया जो है ये जो है सिविल रजिस्ट्रेशन जो सिस्टम रिपोर्ट है इसको जो है पब्लिश करता है। तो अब आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही है।
तो देखो अगर मैं आपको बता दूं कि हरियाणा अगर आप देखोगे तो हरियाणा का वर्स्ट रहा, जी नहीं बिल्कुल भी नहीं था, ठीक है। और अगर आप देखोगे तो इसको जो है census commissioner of India report publish करता है, तो जी नहीं, ये दोनों ही ऑप्शन जो है वो क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। तो ऑप्शन हो जाएगा D one and neither one and neither two, तो दोनों में से कोई नहीं है। अब देखते हैं डिटेल। तो 2018 में जो रिपोर्ट पब्लिश की गई थी which vital statistics of India based civil civil registration system, तो वाइटल स्टैटिस्टिक्स ऑफ इंडिया जो है वो जो है इस रिपोर्ट को जो है पब्लिश करते हैं सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम को। यहाँ पे जो है अरुणाचल प्रदेश जो है इसका बेस्ट सेक्स रेशियो जो है वो देखने को मिला है बर्थ में पूरे देश में। और अगर आप देखोगे तो वर्स्ट जो सेक्स रेशियो है वो मणिपुर का देखने को मिला है। तो यहाँ पे हरियाणा नहीं है, यहाँ पे हो जाएगा क्या, मणिपुर, ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा मणिपुर। तो मणिपुर का जो है वर्स्ट सेक्स रेशियो देखने को मिला है। और अगर हम टॉप में देखेंगे तो टॉप में मिलेगा अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। ये 2018 में रिपोर्ट पब्लिश की गई थी। और वर्स्ट जो है देखने को मिलेगा क्या, वर्स्ट जो सिस्टम रहा है, वर्स्ट जो ये सेक्स रेशियो है वो कहाँ का है, तो वो है मणिपुर का। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ये जो रिपोर्ट है ये रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया जो है उसको जो है पब्लिश करते हैं। तो रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया जो है इस रिपोर्ट को जो है पब्लिश करते हैं। और यहाँ पे आप सेक्स रेशियो देखोगे तो जो बर्थ का जो बेसिकली जो पर थाउजेंड जो मेल्स जो है वो जो पैदा होते हैं, जो बर्थ होता है, तो बेसिकली उनमें फीमेल्स कितनी है, ठीक है। तो ये भी जो है सेक्स रेशियो का जो है एक इंडिकेटर होता है। और अगर आप देखोगे इंपॉर्टेंट इंडिकेटर जो है तो जेंडर गैप ऑफ पॉपुलेशन जो है एक इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है। अगर आप रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया की बात करोगे तो ये जो है nineteen ninety six, nineteen sixty one में जो है ये फाउंड किया गया था। बेसिकली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में जो है ये वर्क करते हैं और मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में ये वर्क करते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया जो है ये किस मिनिस्ट्री के अंडर में जो है वर्क करते हैं। और यहाँ पे जो है इन्होंने जो है सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम जो है एक बेसिकली एक सिस्टम होता है जिसमें बर्थ, डेथ और स्टिल बर्थ जो है ये जो है बताए जाते हैं, अनुमान लगाया जाता है। यहाँ पे अगर आप टॉप स्टेट में देखोगे तो अरुणाचल प्रदेश जो है इसने 1084 फीमेल्स जो है वो बर्थ हुआ है बेसिकली पर थाउजेंड जो है मेल्स में। तो 1000 मेल्स में से अगर मान लो 1000 लोग पैदा हुए तो उसमें कितने मेल्स हैं और कितने फीमेल्स हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो है उसमें आंकड़ा जो है देखा जाता है, पर 1000 में जो है देखा जाता है कितने मेल है और कितने फीमेल है। तो यहाँ पे जो है फर्स्ट रहा अरुणाचल प्रदेश, सेकंड था नागालैंड, थर्ड था मिजोरम और फोर्थ था केरल। लेकिन अगर आप वर्स्ट सेक्स रेशो में देखोगे तो यहाँ पे मणिपुर है आपको देखने को मिलेगा जो सबसे वर्स्ट में था, फिर लक्षद्वीप है, फिर दमन एंड दीव है, फिर पंजाब है, फिर गुजरात है। सबसे खराब जो स्थिति थी वो मणिपुर की देखने को मिली। दिल्ली ने जो है जो सेक्स रेशो जो रिकॉर्ड किया गया है वो नाइन, नाइन ट्वेंटी नाइन है और हरियाणा का जो है नाइन, नाइन वन फोर है। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे जो है एक इशू जो लोअर सेक्स रेशो का जो है उसके इशू से रिलेटेड जो है यहाँ पे जो है एक बुक भी लिखी गई है, फेमस आर्टिकल भी जो है लिखा गया है मिसिंग वुमेन, जो काफ़ी जो है इंपॉर्टेंट है और काफ़ी अच्छा आर्टिकल जो है इन्होंने लिखा हुआ है।
Question number six, question six ये बोलता है which of the following has approved the issuance of a 10 year golden card visa for professional. तो किसने जो है एक, अ, जो 10 ईयर का जो गोल्डन कार्ड वीजा जो है प्रोफेशनल्स के लिए जो है ये अप्रूव कर दिया है, कौन सा देश है ये? तो बेसिकली अगर मैं आपको बोलूं तो ये देश कौन सा है, तो ये है यूएई। तो यूएई ने जो है क्या किया है, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यूएई ने जो है यहाँ पे जो है 10 ईयर का गोल्डन कार्ड जो वीजा है वो अप्रूव कर दिया गया है प्रोफेशनल के लिए। अब डिटेल देखते हैं क्या है। तो यूएई यूनाइटेड अरब अमीरात, जिसकी कैपिटल है अबू धाबी, यहाँ पे क्या हुआ है, इन्होंने जो है इशुएंस जो है 10 ईयर का जो गोल्डन कार्ड जो है वीजा, इसको जो है, अ, अ, अप्रूव जो है कर दिया गया है। तो वो प्रोफेशनल्स के लिए है, जो पीएचडी होल्डर हैं, फिजिशियंस हैं, इंजीनियर्स हैं, ठीक है ना, उनके साथ साथ जो ग्रेजुएट्स हैं तो उनके लिए। तो कुछ, अ, यूनिवर्सिटीज़ जो है, सर्टेन यूनिवर्सिटीज़ जो है उन्होंने जो है ये किया हुआ है। अब गोल्डन वीज़ा क्या होता है, तो ये जो है एक सिटीजनशिप होती है, ठीक है, जो इन्वेस्टमेंट और रेसिडेंसी और बाय इन्वेस्टमेंट प्रोग्राम से जो है यहाँ पे मिलती है। तो बेसिकली, अ, यहाँ पे जो है अगर आप मतलब यहाँ पे रेसिडेंसी अगर आप चाहते हो, मतलब रेसिडेंसी मतलब अगर आप यहाँ पे रहना चाहते हो तो ये जो है आपको मिल जाएगी, ठीक है। मतलब आप यहाँ पे जो क्या कर रहे हो, आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हो ना, यहाँ पे जो है आप कुछ खरीदोगे भी, प्रॉपर्टी खरीद रहे हो, ठीक है, यहाँ पे अगर आप पढ़ाई कर रहे हो तो इस तरीके से जो है यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे मिल जाएगी। यूएई की अगर आप देखोगे तो ये गोल्डन कार्ड वीजा क्या होता है, तो ये जो है एक 10 ईयर की रेसिडेंसी होती है, ठीक है। तो वीजा होल्डर जो होते हैं उनको जो है और उनकी फैमिली के लिए जो है एक 10 ईयर का परमानेंट जो है आपको गोल्डन कार्ड वीजा जो है वो दे दिया जाएगा। अब एलिजिबिलिटी क्या है, तो सब होल्डर जो है उनके पास डॉक्टर, डॉक्टरेट डिग्री होना चाहिए, मेडिकल डॉक्टर्स होने चाहिए, वो कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोग्राम, इलेक्ट्रिकल और बायोटेक्नोलॉजी जो है, तो ये सब के जो है वो इंजीनियर्स होने चाहिए, ठीक है, तभी जो है आपको जो है ये, आप एलिजिबल होगे इस चीज़ के लिए। और यहाँ पे जो है आपके पास स्पेशलाइज अगर डिग्री है, ठीक है, आर्टिफिशियल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, उसके बाद आप बिग डाटा का जो है काम कर रहे हो, ठीक है ना। उसके अलावा अगर आप हाई स्कूल स्टूडेंट हो और अगर आप यूएई में रह रहे हो और टॉप कर रहे हो कंट्री में, ठीक है, तो यहाँ पे जो है आपको जो है बेसिकली, अ, ये वीज़ा जो है आपको मिल जाएगा। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। और ये जो चेंज है ये 1 दिसंबर से जो है वो लाया जाएगा। तो बेसिकली ये जो है आपको ध्यान रखना है। अगर हम बात करें रीजन की, तो ऐसा स्टेप क्यों ले रहे हैं ये, तो यूएई की इकोनॉमी जो है ये बहुत ही ज़्यादा हिट जो है हुई है यहाँ पे कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक से, ठीक है। तो क्रूड ऑयल के जो प्राइस है वो बिल्कुल लो गए हैं और यहाँ पे जो है काफ़ी प्रॉब्लम जो है वो देखने को मिल रही है। तो ये जो है आपको ध्यान जो है रखना है। क्वेश्चन नंबर 7, क्वेश्चन 7 ये बोलता है with the reference to the maritime cluster consider the following. तो मैरीटाइम क्लस्टर से रिलेटेड जो है कुछ ऑप्शन जो है दिए गए हैं, उनको जो है हमें कंसीडर करना है। पहला ऑप्शन ये बोलता है the Gujarat maritime cluster is coming up in the G GIFT. So basically G I F T GIFT नहीं है यहाँ पे। सो इसका जो फुल फॉर्म है वो है Gujarat international finance tech city at Rajkot, ठीक है। तो ये जो है गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर जो है वो गुजरात के राजकोट में जो है आ रहा है। सेकंड पॉइंट ये बोलता है Gujarat has a lot of ports and handles 40% of the country's cargo. देखिए ये बात तो सही है कि बहुत सारे वहां पे जो है आपको पोर्ट्स देखने को मिलेंगे, लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे तो 40% तो ठीक है, ये तो मैं मान रहा हूं, तो ऑप्शन 2 तो सही है, लेकिन यहाँ पे गुजरात का जो क्लस्टर है वो क्या राजकोट में बन रहा है? जी नहीं, राजकोट में नहीं बन रहा। अब डिटेल देखते हैं हम क्या है, तो इसका आंसर जो है वो हो जाएगा क्या, ओनली 2। फर्स्ट ऑप्शन जो है ये गलत है। तो जो एक्सप्लेनेशन है वो आप देख सकते हो। तो गुजरात मैरीटाइम जो क्लस्टर है ये G I F T Gujarat international finance of tech city, ये आपको गांधीनगर में देखने को मिलने वाला है। गांधीनगर में ये जो है आ रहा है। गांधीनगर जो है कैपिटल है गुजरात की, और यहाँ पे जो है लॉजिस्टिक जो पोर्ट्स है और सीवेज जो है इनको जो है एड्रेस किया जाएगा। यहाँ पे अगर आप मैरीटाइम क्लस्टर जो देखोगे तो यहाँ पे जो है आपको बहुत सारे जो है पोर्ट्स आपको देखने को मिलेंगे, मैरीटाइम शिपिंग जो है लॉजिस्टिक सर्विस जो है आपको देखने को मिलेगी। तो गुजरात जो है काफ़ी जो है लॉजिस्टिक सर्विस का जो है प्रोवाइडर है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे जो है आपको जो गिफ्ट GIFT सिटी है बेसिकली इसको गांधीनगर बोलते हैं, तो यहाँ पे जो है इंडिया का first international finance service centre जो है वो भी यहाँ पे ओपन किया जा रहा है। और जो गुजरात मैरीटाइम बोर्ड है तो ये जो है ट्राई कर रही है कि हम जो है एक क्लस्टर जो है डेवलप करें। जो गुजरात पोर्ट्स जो अथॉरिटी है बेसिकली इंफ्रास्ट्रक्चर जो अथॉरिटी है तो वो जो है यहाँ पे डेवलप जो है करना चाहते हैं। तो ये जो है आपको ध्यान जो है रखना है। और यहाँ पे जो है इस प्रोजेक्ट को जो है 2007 में जो है इसको एक बार इनिशिएट किया गया था कि हमको जो है बेसिकली यहाँ पे जो है एक फाइनेंस क्लस्टर, एक मैरीटाइम क्लस्टर जो है वो बनाना चाहिए। लेकिन यहाँ पे जो है जो अमाउंट है वो और अप्रूवल जो है स्टेट गवर्नमेंट से वो 2015 में जो है ये मिला है। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। और ये जो प्रोजेक्ट है इससे क्या होगा, जो ब्रिंग जो मतलब बिजनेस जो है वो वापस आएंगे और जो माइग्रेशन हुआ है बेसिकली वो यहाँ पे जो है वो नहीं होगा। तो ये जो है आपको ध्यान जो है रखना है। क्वेश्चन एट, क्वेश्चन एट ये बोलता है which of the following has successfully tested fired quick reaction surface missile, surface to air missile. So basically ये जो सिस्टम है Q R, Q R S A M quick reaction surface to air missile system जो है ये किसने जो है सक्सेसफुली इसको टेस्ट किया हुआ है। तो अगर आप देखोगे तो इसको जो है भारत ने जो है टेस्ट किया हुआ है। तो अभी आप देखोगे तो भारत ने जो है इसको टेस्ट किया हुआ है, quick reaction surface to air missile. अगर आप एक्सप्लेनेशन देखोगे तो यहाँ पे जो डीआरडीओ है, defence defence research development organisation जो है डीआरडीओ, उन्हें जो है सक्सेसफुली जो है quick reaction surface to air missile जो है उसको जो है टेस्ट कर लिया है। इस टेस्ट को जो है ये इंटीग्रेटेड जो टेस्ट रेंज है चांदीपुर और ओडिशा का जो कोस्ट है वहां पे जो है इसको टेस्ट किया गया है। और ये टेस्ट जो है वो जो मिसाइल टेस्ट जो है इसको डीआरडीओ ने जो है कंडक्ट किया था बेसिकली दो मंथ पहले, ठीक है। तो इन्हीं की सीरीज में जो है ये कंटिन्यू जो है टेस्ट जो है हो रहे हैं। अभी जो Q R S A M जो मिसाइल है, ठीक है, तो ये एक कैनिस्टर बेस्ड सिस्टम है।
अब ये जो है इसमें जो है आपको ऑपरेशन ऑपरेटेड जो है बेसिकली, अ, डिजाइंड कंपार्टमेंट जो है आपको देखने को मिलेंगे। स्पेशली जो डिजाइंड कंपार्टमेंट है तो वो जो है आपको यहाँ पे देखने को जो है मिलने वाले हैं। अगर हम रेंज की बात करें यहाँ पे तो ये जो है एक short range surface to air missile है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये जो है एक सरफेस टू एयर मिसाइल है, ठीक है। इसको जो है डीआरडीओ ने जो है डेवलप किया है, एक प्रोटेक्टिव शील्ड टाइप जो है ये वर्क करती है, तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। इसकी रेंज अगर आप देखोगे तो आपको जो है 25 से 30 किलोमीटर की रेंज जो है आपको देखने को यहाँ पे मिलेगी, तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 9, क्वेश्चन 9 ये बोलता है with the reference of forest right consider following. Forest rights related कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं तो उन पे जो है हमको ध्यान देना है और बताना है कौन सा सही है और कौन सा गलत है। फर्स्ट ऑप्शन ये बोलता है the rights of the tribals over forest land was rejected by local authorities in Mysuru Karnataka recently. Second option ये बोलता है the Supreme Court in 2019 order the eviction of nearly a million of people across India who claims under the Forest Right Act 2016 has been rejected. तो अब बताना है आपको कि इन दोनों में से सही कौन सा है। तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो है ट्राइबल्स के जो राइट्स हैं, ठीक है, वो रिजेक्ट तो किए गए हैं लोकल अथॉरिटीज़ के द्वारा मैसूरू में, तो ये बिल्कुल सही हो जाता है। और सुप्रीम कोर्ट जो है 2019 में उन्होंने जो है ऑर्डर किया था कि एक मिलियन जो पीपल हैं वो क्लेम कर रहे हैं कि फॉरेस्ट राइट एक्ट जो है 2006 जो आया था तो उसको जो है रिजेक्ट किया जा रहा है, तो ये भी जो है बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन हो जाएगा C and both 1 and 2 इसका जो है सही आंसर है। तो यहाँ पे एक्सप्लेनेशन अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो है रिसेंटली जो है एक पिटीशन जो है फाइल की गई है, तो 1200 ट्राइबल्स जो पीपल्स हैं तो उन्होंने जो है एक क्लेम किया है जो फॉरेस्ट लैंड है, जो शेड्यूल्ड ट्राइब और अदर फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं, तो यहाँ पे जो है 2016, 2006 का जो मतलब, अ, फॉरेस्ट राइट एक्ट जो है उसके अंडर में, तो यहाँ पे जो है लोकल अथॉरिटी जो है मैसूरू की, उन्होंने जो है ये रिजेक्ट कर दिया है। अब बैकग्राउंड देखो अगर, तो यहाँ पे जो है बहुत जो पीपल्स हैं वो शेड्यूल्ड ट्राइब्स के जो पीपल हैं वो यहाँ पे रह रहे हैं फॉरेस्ट में, ठीक है, काफ़ी समय से यहाँ पे रह रहे हैं और इनका जो है एक सिंबॉलिक जो है रिलेशनशिप यहाँ पे बन गया है। कॉलोनियल टाइम पे जो है ये जो है शिफ्ट हो गए थे फॉरेस्ट में, ठीक है, और बेसिकली यहाँ पे जो है, आ, तो उनको जो है वो शुरू से जो है यहीं पे रह रहे हैं। अब अगर आप फॉरेस्ट राइट एक्ट जो है वो देखोगे, ठीक है, तो यहाँ पे जो है आपको देखने को मिलेगा ये एक्ट ये बोलता है कि जो फॉरेस्ट राइट्स है और जो ऑक्यूपेशन जो फॉरेस्ट लैंड है, ठीक है ना, फॉरेस्ट ड्वेलिंग और ट्रि-, जो, अ, शेड्यूल्ड ट्राइब्स है, ठीक है ना, उसके साथ साथ जो एड-, अ, ट्रेडिशनल फॉरेस्ट जो ड्वेलर्स हैं, तो यहाँ पे जो है वो यहाँ पे जो रह रहे हैं, ठीक है, कई जनरेशन से, तो उनको जो है वो क्लेम कर सकते हैं, ठीक है। तो कोई भी मेंबर है किसी कम्युनिटी का, ठीक है, तो वो यहाँ पे क्लेम जो है वो कर सकता है बेसिकली। लेकिन जो है वो 3 जनरेशन जो है यहाँ पे होनी चाहिए, एटलीस्ट 3 जनरेशन तो होनी चाहिए, मिनिमम 75 ईयर्स। तो ये जो है आपको ध्यान जो है रखना है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो है काफ़ी चैलेंजेस जो है वो देखने को मिल रहे हैं। और यहाँ पे जो है सुप्रीम कोर्ट ने जो है 2019 में एक ऑर्डर आया था, ठीक है, जो मिलियंस ऑफ पीपल जो है यहाँ पे भारत से, अ, पूरे भारत में जो है, ठीक है, यहाँ पे वो क्लेम कर रहे हैं कि ये जो फॉरेस्ट एक्ट जो है 2006 का, हम जो है इसको रिजेक्ट जो है करते हैं।
तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। चैलेंजेस की अगर आप बात देखोगे तो यहाँ पे जो है ट्राइबल जो है एक बहुत ही बड़ा जो है वोट बैंक जो है कई स्टेटों में, ठीक है, और गवर्नमेंट अगर आपको बनानी है तो ट्राइबल वोट जो है वो बहुत ही ज़रूरी है। क्वेश्चन टेन, क्वेश्चन 10 ये बोलता है what is the name of fifth Scorpene class submarine of project 75 which has been launched at Mazagon dock in Mumbai. तो सेवेंटी, प्रोजेक्ट 75 के अंडर में जो है ये मझगांव डॉक जो मुंबई में है, तो वहां पे एक फिफ्थ स्कॉर्पियन सब जो स्कॉर्पियन जो क्लास सबमरीन है उसको जो है यहाँ पे लॉन्च किया गया है। तो इसका नाम क्या है? तो इसका नाम जो है आईएनएस वजीर। तो इसको जो है ये फिफ्थ सबमरीन है, ठीक है। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। इसको जो है अभी टेस्टिंग के लिए जो है अरेबियन सी में उतारा जा रहा है, ठीक है। और इस पे जो है एक डेडिकेटेड वीडियो भी आएगा, ठीक है, वो आज आपको, अ, जो है मिल जाएगा वीडियो, जिसपे जो है मैं इसको जो है पूरा जो आईएनएस वजीर जो है इसको जो है हम यहाँ पे, अ, जो है इसकी डिटेल जो है हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो इस एक वीडियो जो है मैं बनाऊंगा इस पे, और वो वीडियो में जो है आपको बहुत कुछ जो है जानने को मिलेगा। तो इसका जो है आंसर है आईएनएस वजीर। अब देखते हैं कि ये क्या है। तो फिफ्थ स्कॉर्पियन का जो सबमरीन है प्रोजेक्ट 75 के अंडर में, प्रोजेक्ट 75 है ये भारत और फ्रांस का जो है ज्वाइंट प्रोजेक्ट है। उसमें जो है इसको वजीर जो है नाम दिया गया है, मझगांव डॉकयार्ड जो मुंबई में इसको जो है लॉन्च किया गया है। अगर आप देखोगे तो फर्स्ट वजीर जो है ये सबमरीन जो है हमने जो है रशिया से बेसिकली खरीदी थी। इसको जो है 1973 में जो है इंडियन नेवी ने जो है कमीशन किया था। इसको जो है 2001 में जो है डी कमीशन जो है कर दिया गया था। और इसको जो है जो मझगांव डॉक लिमिटेड जो है पब्लिक शिप बिल्डर जो है तो उन्होंने जो है इसको बेसिकली बनाया हुआ है। इसको जो है एक सैंड फिश के नाम पे जो है वो रखा गया है, ठीक है, जो डीप सी प्रीडेटर भी है, ठीक है ना, इंडियन ओशन में। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। अगर आप सिक्स देखोगे तो सिक्स जो सबमरीन आएगी वो है कलवारी। तो ये जो है भारत में ही जो है बन रही है। तो यहाँ पे जो है एक बहुत ही जो है टेक्नो, बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है टेक्नोलॉजी का जो है यूज़ किया जा रहा है। और ये जो है आपको बेसिकली टॉर्पेडो लॉन्च करने में जो है ये सक्षम है। उसके साथ साथ एंटी शिप मिसाइल ये लॉन्च कर सकती है, ठीक है ना। तो, अ, अंडर वाटर मिशन जो है वो ये कर सकती है। उसके साथ साथ अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एंटी सरफेस मिसाइल जो है, anti submarine warfare, intelligence gathering, mine laying, area surveillance, तो ये सब जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। अगर आप प्रोजेक्ट 75 की बात करोगे तो ये एक जो प्रोग्राम है जो इंडियन नेवी, अ, ने जो है बेसिकली शुरू किया हुआ है। और यहाँ पे जो है एक स्कॉर्पियन क्लास की जो सबमरीन है वो बनाई जा रही है। तो 6 जो है स्कॉर्पियन क्लास की जो अटैक सबमरीन है वो यहाँ पे जो है बनाई जा रही है। अगर आप देखोगे तो 2 सबमरीन जो है कलवारी और खांडेरी को जो है कमीशन कर दिया गया है। तीसरी सबमरीन जो करंज है वो लास्ट फेज में है, अपने सी ट्रायल्स पे है। उसके साथ जो फोर्थ स्कॉर्पियन जो सबमरीन है वेला, उसको भी जो है सी ट्रायल्स पे जो है रखा गया है। उसके साथ साथ आप देखोगे सिक्स्थ और जो लास्ट सबमरीन है वक्शीर, तो ये जो है अभी जो है इसको अंडर प्रोडक्शन में ही है, अंडर प्रोडक्शन में जो है ये आपको देखने को मिलेगी। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। तो ये थे पूरे करंट अफेयर्स और उम्मीद करता हूँ कि आपको यहाँ पे बहुत कुछ जानने को मिला होगा। So God bless you, good bye, see the next videos of MM.